फिर से विवादों में गेवरा का एडवांस डिएगनोस्टिक कलेक्शन सेंटर प्रशासन के कहने पर सरकारी होस्पिटल में रिपोर्ट आया नेगेटिव एक ही दिन में एक ही मरीज के दो अलग-अलग लैप से दो अलग-अलग मेडिकल रिपोर्ट आने से परिशान होकर पेड़े सदर्स के परिजनों ने दिपका थाने में शिकायत कर कलेक्शन सेंटर बंद किये जाने की मांगी है दरसल मामला बीते शनिवार का है जब जावर निवासी आर्ति सिंग राजपूत को समाने बुखार आने पर उनके पती दुरगेश ठाकुर द्वारा खुन की ज जनों द्वारा महिला को इलाज के लिए कोरबा इस्थित डॉक्टर बाचपई के पास ले जाया गया डॉक्टर बाचपई के द्वारा फिर से खुन की जाच करवाने के सलापर पर परिजन मरीज को दुरूब एनरजी के पैथोलेब लेकर गये जहां उनकी टाइफाइड नेगेटिव आई वह डॉक्टर द्वारा मरीज को केवल मामूली बुखार होने की जानकारी दी गई एक ही मरीज का एक ही दिन में दो मेडिकल रिपोर्ट आने से परिजनों में आकरोश उप्चा वह खबर आसपास के शेतर में फैलने से हड़कम मज गया इसके बाद परि कर रिपोर्ट गलत बताने को लेकर अपना विरोध दर्ज किया संतोष जनक जवाब ना मिलने पर परिजनों द्वारा दीपका थाने में पूरे मामले की शिकायत दर्ज करवाई गई वही दूसरे पक्ष लैप प्रबंधन द्वारा भी सैंपल कलेक्शन सेंटर में अपने नीजी जांच केंद्रों पर पूरा भरोसा कर इनके रिपोर्ट को मानती है उसी के अनुसार अपनी बीमारियों का इलाज करवाती है ऐसे में एडवांस डियागनोस्टिक सेंटर द्वारा मरीजों का गलत रिपोर्ट देना हम आम जनता के विश्वास के साथ धोखा है ऐस के विभिन चिकित्सकी कारण हो सकते हैं हमारे जांच केंद्र में आई पॉजिटिव रिपोर्ट की डिटेल रिपोर्ट हमारे पास मौझूद है इसके बावजूद भी अगर किसी को रिपोर्ट से समस्या है तो उसने आकर प्रबंधन से बात करना चाहिए प्रबंधन से रिपोर्ट आया था जिसको दूर जगा टेस्ट करा गया है तो हमारे जो लैब है इसमें विगली पॉजिटिव कर दिखा रहा है और जो अधर लैब से टेस्ट कराए है वहां पर उसको नेगटिव दिखाया जाए तो यहां मैं कलेक्शन किया था कलूसका से मेडिया फूल सपोर्ट के लिए राजिस साहू की रिपोर्ट